हालो गाइस तो केसें आप सब लोग आप देख रहे हैं CWC मेरा नाम है यश तो जैसा कि आज आप थमलेल में देखकर आए होंगे आज मैं बताने वाला हूं जैसे अपने इंडिया में रेप की केसे ज्यादा बढ़ रहे हैं बहुत सारे लेपिस्टार उनके किलाफ कोई एक चोटा साइस का टोवेल है यह ले लिए एक गलव्स आपके पास हो गई और एक पेस्ट दाथ बाजने का और यह रवड इसकी जगह आप जो नॉर्मल रवड आते हैं उस वह भी ले सकते हैं तो कैसे बनाते हैं मैं दिखाता हूं आपको इसको कि फोल्ड कर ले तो यह देखिए यह मतलब यह अपन को दो बारत को फोल्ड कर ले रहा है पने वसको और टॉइल को और इसको ऑपर अपने को रखना है यह गलब जाद इसको यह आप रख दिया कगिने में अपने और फिर दीडरे दीडरे मतलब इसको थोड़ा उपर ही रहने देना ताकि यह सई से फोल्ड हो जाए एक यह मैंने पुरा सेट अब इसको दीडरे दीडरे यह फोल्ड करना अपने को दीडरे दीडरे मैं कुछ अभी यह जो है इसको अपनेको निकालना वें इसको कैसे निकालेंगे यूँ धीरे से इसके निकालेंगे एक मिल्यर्ट मे निकाल ये देखिए कैसी मैंने इसमें से यसे उसे भार कर लिया ताOUT कि अपना फोल्ड सही से हो जाए और modern jour एसा हो जाएगा यह सही से फॉल्ड हो जाएं और इसको तो हम सादे में घह्ता देते हैं इसका काम हो गया अब अपने को इसको आंडर से फॉल्ड करना किसे यह रीआसे यहूँ, तो मैं फॉल्ड कर देते हूँ फование फहले फिर आपको बताता हूँ तो यह पैंप्छ च्रावर हिए मतलब भार ईत्वा अंदर से फोल्ड करES लिया फोल्ड हो Elise अब इसमें के संही उरहा है अब मैं इसमें ये वाला करूष था यहां पर है हैं इसमें और दोह स्टीन बढ़ा नहीं नहीं पहले दिएक भाशना अधर में बनका मुदक दूर और यहां पर यह से तीन लगा दिया और यह आपका complete हो गया यह यह देखिया यह सही हो गया और मैं आपको दिखा देता हूं एक बार यह हैं एकदम सही हो गया अब इसमें अपन क्या करेंगे एक मिनिट में बहुत इसमें क्या करें यह लिया है मेंने अब यह तो बहुत ज्यादा हाड रहेगा तो इसमें यह मेरे पास coconut oil है जो इसमें तीन चरभून दाल देए अच्छे है और इसको साइड में रखे यह देख तो यह हमारा कम्प्लीट हो गया यह पूरा हमारा टॉय और आप इसे अच्छे से यूज भी कर सकते हैं इससे कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है और आपका काम भी हो जायागा और फालतों को नुक्सान में होगा तो दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीड में शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे चैनल को जब तक के लिए बाय बाय ऐसे नहीं नहीं वीडियो लाते रहूंगा तब तक के लिए नमस्कार